व्रत में कुछ फटाफट से बना करके खाना है तो ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। इसके लिए ना तो हमें आलू उबालना है, ना ही बहुत ज़्यादा कोई झंझट करना है। फटाफट से एक आलू को ग्रेट करेंगे और ये टेस्टी सा नाश्ता 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। फटाफट से एकदम आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
व्रत वाली ये लच्छा पकौड़ी बनाने के लिए हमने कच्चे आलू को ग्रेट करके लिया है। आलू को छील लेना है, धुल लेना है और इसे पानी में ही ग्रेट करें ताकि इसका कलर ना चेंज हो और इसको साफ़ पानी से धुलकर इस तरीके से छन्नी से छान लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। आधी कटोरी के करीब इसमें हम सिंघाड़े का आटा डालेंगे। सिंघाड़े का आटा आप कम और ज़्यादा डाल सकते हैं, बस अच्छी सी बाइंडिंग होने के लिए ही थोड़ा सा डालना है। एक हरी मिर्च डालेंगे, तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप हरी मिर्च और डाल सकते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियाँ डालेंगे, थोड़ी सी अजवाइन अच्छे से टेस्ट के लिए सेंधा नमक डालेंगे स्वादानुसार। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस इस आलू को अच्छे से ऐसे मसल मसल कर मिला लेंगे। ये एकदम बढ़िया सा डो तैयार हो जाएगा। पानी बिल्कुल ना डालें, नहीं तो ये काफ़ी गीला हो जाएगा। इसे मसल मसल कर हमने अच्छे से मिला लिया है, आप देख सकते हैं बिना पानी का ये बढ़िया सा डो तैयार हो गया है। अब हम इसकी पकौड़ियाँ बनाएँगे और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। कढ़ाई में तेल को मीडियम गरम कर लिया है। इसमें हम छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ इस तरीके से बनाकर डालते जाएँगे और एकदम मीडियम और लो फ्लेम पर ही इसे डीप फ्राई करें, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं। लो और मीडियम फ्लेम पर इसे डीप फ्राई करेंगे तो ये काफ़ी क्रिस्पी बनेगी और अच्छी सी सुनहरी भी होगी। हाई फ्लेम पर अगर आप इसे डीप फ्राई करेंगे तो ये फटाफट से सुनहरी तो हो जाएँगी, लेकिन अंदर कच्ची रह जाएगी। इसे हल्का सा सुनहरा कर लेना है। ये आलू की पकौड़े आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी सुनहरी हो गई, एकदम बढ़िया सा कलर आ गया है और काफ़ी क्रिस्पी क्रिस्पी सी बनी हुई है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे आप चाहें तो व्रत वाली ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या इमली की खट्टी मीठी चटपटी व्रत वाली चटनी के साथ सर्व करें, या आप इसे चाय के साथ ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी सी ये पकौड़ियाँ बन करके तैयार है। अब तो है ना एकदम फटाफट से बनने वाली आसान सी रेसिपी। व्रत में इतने सारे काम होते हैं और आलू वगैरह अगर आप तुरंत उबाल नहीं सकते हैं तो इस तरीके से कच्ची आलू का ये टेस्टी सा हेल्दी सा नाश्ता बना सकते हैं और अपने काम को आसान बना सकते हैं। ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि इसे बनाना बेहद आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो आप भी इस नवरात्रि ये टेस्टी टेस्टी सी पकौड़ियाँ बना करके खाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टेस्टी सी पकौड़ी कितनी ज़्यादा टेस्टी लगी। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी नवरात्रि।